नमस्कार दोस्तो स्वागत है दोस्तो चेत्रन नवरत्री का बहुत अधिक महत्वा माना जाता है चेत्रन नवरत्री के प्रतिपदा से हिंदु नवर्ष की सुर्वात हो जाती है नवरत्री में 9 दिनों तक देवी के 9 स्वरुपो की पूजा होती है और कई उपायों को कर लो तुरंद आपके विवा योग बन जाएगे तंतर सास्र के नुसार नवरत्री में किये गए उपाई जल्दी ही सुफल प्रदान करते है तो अगर आपको भी अपने मन पसंद लड़के या लड़की से साधी करनी है या फिर आपकी साधी में कोई रुकावट आ रही है तो नवरत्री में ये उपाई जरूर अजमाए तो आईए जानते हैं आपको नवरत्री की दिन क्या करना चाहिए जिससे की आपको मन पसंद लड़का या लड़की मिल जाए दोस्तो आज मैं आपको ऐसा महावपाई बताने जा रहा हूँ जो आपको नवरत्री की पहले दिन से ही शुरू कर देना है दोस्तो आपकी जितने भी उम्र है 20 हो या 24 हो या फिर 32 हो जो भी हो उतने ही आपको अपने उम्र के बराबर लॉंग के जोड़े ले लेना है और जो भी लॉंग हो वह खंडिक नहीं होनी चाहिए वह बरे-बरे मोटे होने चाहिए अच्छे फूल वाले होने चाहिए वैसे करके ले लिजेगा अगर आपकी उम्र 20 है तो वह जोरे की इसाब से 40 लॉंग लिजेगा और अगर आपकी उम्र 30 है तो जोरे की इसाब से आप 60 लॉंग ले लिजेगा फिर आपको लाल कलावे से उस लॉंग की माला बना लेनी है सभी लॉंग को कलावा से जोर जोर कर एक माला बना लेनी है अगर आपसे माला नहीं बन पा रही है तो नाया कॉटन का लाल कपरे में या फिर पीले कपरे में अपने आयू की सबसे उस लॉंग के जोरे को बान लीजिए नवरातरी का पहला दिन जब सुरू होगा उस दिन नह दोकर आप लाल कपर पहन लीजिए अब माता की समने पूजा के लिए बैठ जाईए फिर आपसे जो भी कुछ बनता है आप माता रानी को वह अर्पित कर सकता है जैसे सिंगार का समान चड़ा दिजिए कुमकुम चड़ा दिजिए गुलाप के फुल चड़ा दिजिए यह उपाई आप लड़की के लिए कर रहे है तो माता रानी को यह माला पैनानी है और अगर यह उपाई लड़के के लिए कर रहे है तो माता रानी के चर्णों में यह माला रखनी है और अगर वह माला लड़की से भी नहीं बनी है तो फिर वहा उस लौंग के जोरे को लाल स्रद्धा है तब ही वरत रखे और अगर आप वरत नहीं रख सकते तब भी कोई बात नहीं आपके मन में तो भाव है आप मन से तो मांसिक पुझा कर सकते हैं सिर्फ इतना ध्यान रखे कि आपको सातिक भूजन ही खाना है और दोस्तों लड़के और लड़किया दोनों ही बहुती अच्छा या फिर आप सिर्फ सुबह भी कर सकते हैं दोस्तों अब अगर नौ दिन हो चुके हैं फिर दस्वेज दिन मातारानी से उस मालक को ले लिनी है फिर उस मालक को आप नदी के बहतेर जल में अपने मोनोकामना कहते वे प्रवाहीत कर दिजिए या फिर अग अगर कुंडली में कोई बहुत बढ़ा दोस्त नहीं है तो इसमें आपका रिजल पॉजिटिव ही आएगा तो दोस्तों अगर आपको हमारे या वीडियो पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप हमारे चैनल में नए है तो हमारे चैनल को सस् हमारे आने वाली हर वीडियो की नियोटिफिक्सन मिलती रहे जैमा दुर्गा